Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे cnc machine का चैप्टर सेकंड और चैप्टर सेकंड में जो आपका इम्पोर्टेंट टॉपिक है साइन बार। तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे साइन बार होता क्या है, इसका उपयोग कहाँ पर किया जाता है, इसके यूजेस क्या-क्या होते हैं, साथ ही ये किस प्रिंसिपल पर वर्क करता है, यानी कि साइन बार जो है हमारा किस सिद्धांत पर कार्य करता है, साइन बार किसका बना होता है, यानी कि कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आज की इस वीडियो में मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा साइन बार के बारे में। आपका फ्रेंड्स ये इम्पोर्टेंट टॉपिक भी है और ये आपके सेमेस्टर एग्जाम में सीधा पाँच नंबर में पूछे जाने वाला टॉपिक है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और दोस्तों को शेयर ज़रूर कर दें, और आप चैनल पर फ्रेंड्स पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके लिए फ्रेंड्स एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी है कि यहाँ पर cnc machine का मैंने जो है चैप्टर फर्स्ट, जितना भी चैप्टर फर्स्ट में आपका मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, जैसे आपका CNC machine, NC machine, DNC machine, इनकी वर्किंग फंक्शंस, इनके एडवांटेज डिसएडवांटेज, ये कैसे वर्क करते हैं, इनमें डिफरेंस तो कंप्लीट करा दिया है मैंने आपका चैप्टर फर्स्ट। तो अभी तक आपने उन सारी वीडियोस को नहीं देखा है तो मैंने यूट्यूब पर पर्टिकुलर सब्जेक्ट के नाम से प्लेलिस्ट बना रखी है, आप वहां पर जाकर उन सारी वीडियोस को ज़रूर एक बार वॉच कर लें। ठीक है, वहां पर आपको फ्रेंड्स काफ़ी ईजी वे में मैंने सारी बातें एक्सप्लेन की हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आज का हम सेशन स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपके लिए साइन बार को समझने के लिए यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने दो प्रकार के डायग्राम भी लिए हैं, एक आपका एक्चुअल और एक जो हम अपने हाथ से बनाते हैं, यानी कि टू डी और थ्री डी फिगर्स के माध्यम से हम यहाँ पर साइन बार को समझने वाले हैं। तो जितना इजी वे में मुझसे हो सकता है मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा और वीडियो को अंत तक आप ज़रूर देखें। यहाँ पर आपको सारी चीज़ें काफ़ी इजी लैंग्वेज में समझाई जाएंगी। तो सबसे पहले फ्रेंड्स बात कर लेते हैं साइन बार होता क्या है। ठीक है, तो साइन बार क्या होती है कि फ्रेंड्स जब हम किसी भी टूल का या किसी भी हमारा जॉब है, जब हम उसका कोण मापते हैं तो वहाँ पर हम साइन बार का इस्तेमाल करते हैं। हालांकि और काफ़ी सारे इंस्ट्रूमेंट होते हैं, जैसे आपका वर्नियर हो गया या डिफरेंट तरीके के टूल हो गए, उनसे भी हम क्या करते हैं कि कोण को मापते हैं। लेकिन जब आती है एकदम मिनिमम से मिनिमम कोण मापने की, तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, साइन बार का इस्तेमाल करते हैं।
वर्नियर कैलिपर से क्या होता है कि फ्रेंड्स हम पाँच जो आपके मिनट तक के कोण हम माप सकते हैं, लेकिन जब इससे कम एक्यूरेसी की मात्रा मापनी हो तो वहाँ पर हमें Sine Bar का इस्तेमाल करना होता है। तो आप समझ गए होंगे कि Sine Bar का इस्तेमाल हम कहाँ पर करते हैं। तो जैसा कि आपके लिए यहाँ पर मैंने सारा राइट डाउन भी कर रखा है कि Sine Bar kya hota hai कि एक कोण मापने का टूल होता है, औजार होता है या इंस्ट्रूमेंट होता है। इसकी जो बनावट होती है बहुत ही सिंपल होती है तथा इसकी साइज की बात करें तो ये आपका एक आयताकार होता है। यह जो है त्रिकोणमिति के प्रिंसिपल पर वर्क करता है। तो Sine Bar आप काफ़ी इजी लैंग्वेज में यहाँ पर सारी मैंने चीज़ मेंशन भी कर रखी हैं कि Sine Bar kya hota hai कि हमारा एक जो है एंगल को मापने का एक औजार होता है जिसकी बनावट जो है बहुत ही साधारण होती है तथा इसकी आकृति की हम बात करें तो इसकी आकृति जो होती है वो आपकी आयताकार होती है और ये जो है हमारा त्रिकोणमिति के सिद्धांत पर वर्क करता है। तो ये आपका थोड़ा सा यहाँ पर इंट्रोडक्शन हो जाता है Sine Bar आपका क्या होता है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये तो आपकी एक जनरल डेफिनेशन हो गई कि हम Sine Bar को समझ कैसे सकते हैं, लेकिन आपके सेमेस्टर एग्ज़ाम में पूछ ले तो आप यहाँ पर फ्रेंड्स इंजीनियरिंग कर रहे हैं तो आपकी जो डेफिनेशन होनी चाहिए वो भी थोड़ा अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तो Sine Bar kya hota hai इसकी डेफिनेशन आपसे आपके सेमेस्टर एग्ज़ाम में पूछ ले तो आप कैसे लिखेंगे कि Sine Bar जो है एक आयताकार ब्लॉक होता है जिसके दोनों सिरे पर रोलर फिट होते हैं, ठीक है, या रोलर लगे होते हैं। इसकी साइड में तीन या पांच होल होते हैं, वो हमारी आवश्यकता के अनुसार है कि हम कितने प्रकार के वहाँ पर टूल को हम क्लैंप करने वाले हैं। नेक्स्ट देख लेते हैं, यह होल जो है Sine Bar में जॉब को क्लैंप करने के उद्देश्य से बनाए जाते हैं। अब यहाँ पर कोई पूछ लेगा कि जो है होल बनाने का उद्देश्य क्या होता है Sine Bar में, तो इसका एक ही पर्पज़ होता है कि वहाँ पर जॉब को क्लैंप करना, अच्छे से जॉब को पकड़ना। तो ये हमारा होता है उस वहाँ पर होल बनाने का मकसद। एक बार फिर से देख लीजिए कि जो है Sine Bar, Sine Bar बोले तो एक ऐसा आप इंस्ट्रूमेंट समझ सकते हैं। ये जो है हमारा एक आयताकार ब्लॉक होता है, इसके दोनों सिरे पर रोलर लगे होते हैं, इसके साइड में जो है तीन या पांच होल होते हैं। इन होल में हम क्या करते हैं, जॉब को क्लैंप करने के उद्देश्य से हम बनाते हैं। अभी मैं अब इसका आप फिगर देख लीजिए तो यहाँ पर आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी कि Sine Bar kya hota hai. जो रोलर की बात कर रहे हैं हम, तो ये फ्रेंड्स आपके रोलर होते हैं।
ठीक है, और ये जो आपके मैं होल की बात कर रहा हूँ, ये अपनी आवश्यकता के अनुसार तीन या पाँच यहाँ पर होल लगे होते हैं। और ये जो है आपकी रोलर की ऊपरी सतह होती है जो कि एकदम हम चिकनी होती है। ठीक है, ये जो है इन दोनों के बीच की दूरी होती है जिसको हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अभी इतनी बातें आपको समझ में आ गई होंगी कि जो हमारा Sine Bar kya hota hai. अब इसके उपयोग की बात करें तो Sine Bar kya hota hai, इसका हम उपयोग करते हैं किसी भी प्रकार का जो जॉब होता है उसमें हम टेपर को जानने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं कि किसी भी जॉब में कितना टेपर किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं कि जॉब का टेपर निकालते समय हम Sine Bar के साथ डायल टेस्ट इंडिकेटर और स्लिप गेज का भी उपयोग करते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आपके लिए एक इम्पॉर्टेंट नोट भी है कि जो है Sine Bar जो है ये समझ लीजिए अधूरा होता है, यानी कि जब हम Sine Bar का जो है कंप्लीट रूप से इस्तेमाल नहीं कर सकते, हमें Sine Bar के साथ डायल टेस्ट इंडिकेटर और स्लिप गेज भी की भी आवश्यकता होती है। या आप इसको इस प्रकार भी समझ सकते हैं कि जो हमारा Sine Bar होता है वो एक प्रकार का पूर्ण रूप से वहाँ पर ये इंस्ट्रूमेंट नहीं होता है। हमें टेपर नापने के लिए Sine Bar के साथ साथ स्लिप गेज और डायल टेस्ट इंडिकेटर की भी आवश्यकता होती है। तो I think आपको फ्रेंड्स सारी यहाँ पर बातें क्लियर हो गई होंगी कि Sine Bar होता क्या है। अभी मैं इसका थ्री डी आप फिगर भी आपको दिखाऊंगा जहाँ पर आपको सारी बातें जो ना समझ में आई हों क्लियर हो जाएंगी। नेक्स्ट आपका आता है Sine Bar बना किसका होता है तथा इसके साइज में इसको हम कैसे रखते हैं, तो ये भी देख लीजिए। बात करें फ्रेंड्स Sine Bar की बनावट की या जो इसका मेटल होता है ये हमारा स्टेबलाइज्ड क्रोमियम स्टील का बना होता है या इसी को हम टूल स्टील के नाम से जानते हैं। बात करें अब रोलरों के मध्य की दूरी, रोलरों के मध्य की दूरी की जैसे बात करते हैं कि इन ये जो, जो आपके दो यहाँ पर रोलर हैं इन दोनों के मध्य की दूरी, इसी की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो ये जो है दूरी आपकी जो है, जो है यहाँ पर 100 एम एम, दो सौ एम एम या मैक्सिमम 300 एम एम तक रखी जाती है। अब बात कर लेते हैं Sine Bar का कार्य सिद्धांत के बारे में। तो फ्रेंड्स ये आपका काफ़ी इजी प्रिंसिपल जो आपने सीखा होगा ट्राइग्नोमेट्री का, जो आपने मैथ में फार्मूला पढ़ा होगा, उसी के ये प्रिंसिपल पर ये हमारा Sine Bar वर्क करता है। कैसे वर्क करता है ये भी देख लीजिए कि यह यानी कि Sine Bar जो है त्रिकोणमिति के सिद्धांत पर वर्क करता है।
इसके द्वारा किसी जॉब की टेपर ज्ञात करते हैं और किसी भी जॉब की टेपर ज्ञात करते समय हम त्रिकोणमिति का जो फार्मूला होता है वो अप्लाई करते हैं। कैसे अप्लाई करते हैं? त्रिकोणमिति के सूत्र में हम लंब के स्थान पर यहाँ पर स्लिप गेज की ऊंचाई रखते हैं तथा यहाँ पर कर्ण के स्थान पर हम स्लिप गेज की लंबाई रखते हैं। एक बार फिर से देख लीजिए कि यहाँ पर हम किसके स्थान पर क्या रखते हैं। तो यहाँ पर बात कर रहा है कि त्रिकोणमिति के सूत्र में जो हमारा लंब होता है, ठीक है, उसके स्थान पर हम स्लिप गेज का ऊंचाई रख देते हैं और जो हमारा कर्ण होता है उसके स्थान पर हम स्लिप गेज की लंबाई रख देते हैं, तो हमारा वहाँ पर Sine Bar का फार्मूला बन जाता है, जो कि हो जाता है sine theta equals to H upon L. L क्या है? स्लिप गेज की ऊंचाई, और एल क्या है? स्लिप गेज की लंबाई। इन्हीं का रेशियो हमारा जो है Sine Bar का फार्मूला कहलाता है और यही आपका इसका वर्किंग प्रिंसिपल होता है। तो ये आपका फ्रेंड्स थ्री डी यहाँ पर आप इसका फिगर भी देख सकते हैं, जैसा कि आपका फ्रेंड्स बुक में बना है। एक बार यहाँ पर फिर से देख लीजिए, ये आपका जो है यहाँ पर बुक में, बुक में बना है। ये आपका फ्रेंड्स यहाँ पर क्या है, थ्री डी मॉडल इसी का सेम है। देख लीजिए यहाँ पर दो रोलर लगे हैं आपके, यहाँ पर आपके तीन या पांच आपके आवश्यकता के अनुसार से छोटे-छोटे यहाँ पर क्या है, होल हैं। इसी में हम क्या करते हैं, जॉब को क्लैंप करते हैं और उसके बाद उसकी हम टेपर की हुई सतह को नाप लेते हैं। एक आपके लिए और है, इसको भी आप यहाँ पर देखकर समझ सकते हैं, ये भी आपका सेम इसका फिगर है Sine Bar का। तो फ्रेंड्स ये था आपका पूरा टॉपिक Sine Bar kya hota hai, जिसको मुझसे जितना हो सका मैंने आपको इजी लैंग्वेज में समझाने की पूरी आपको कोशिश की है। बाकी आपको फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को यार लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, सभी दोस्तों तक अब वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। और आप चैनल पर फ्रेंड्स पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी यहाँ पर आपको इसी तरह की इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन की वीडियोस, यानी कि जो आपके सब्जेक्ट हैं इससे रिलेटेड जो भी आपके यहाँ पर इम्पॉर्टेंट टॉपिक आपके सेमेस्टर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, ये सभी टॉपिक्स आपको यहाँ पर कराए जाएंगे। बात करें मॉडल पेपर की, तो भाई मॉडल पेपर की वीडियोस आपके लिए जल्द आने वाली है। तो आपसे फ्रेंड्स एक ही रिक्वेस्ट मैं बार-बार कर रहा हूँ कि वीडियो को आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके शेयर ज़रूर कर दें अपने सभी दोस्तों को। चलिए फ्रेंड्स मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर ज़रूर बताइए। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, take care, have a nice day and thank you आप सभी का वीडियो को कंप्लीट वॉच करने के लिए।